जय हिंद एवरीवन, आज हम लोग फटाफट करंट 2024 में February मंथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट को डिस्कस करेंगे। अगर आप किसी भी जनरल कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, ठीक है। जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट है February मंथ के, उसको मैंने इसमें इंक्लूड किया है, ठीक है। तो इसमें हम लोग लगभग 50 प्लस मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट को डिस्कस करेंगे, ठीक है। पहला है, किस प्रसिद्ध भारतीय शिक्षक को यूएई का गोल्डन वीजा मिला, ठीक है। तो आनंद कुमार को दिया गया है यूएई का गोल्डन वीजा, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय यूपीआई शुरू करने वाला पहला यूरोपीय देश बना, कौन बना? तो फ्रांस, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, राजकोट स्टेडियम का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? ठीक है, तो निरंजन शाह के नाम पर रखा जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय नौसेना ने किस वर्ष को नौसेना नागरिकों का वर्ष घोषित किया? ठीक है, तो 2024 को घोषित किया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हम लोग डिटेल से डिस्कस नहीं करेंगे, वन लाइनर है, ठीक है, टू द पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे। इसमें समय भी बहुत कम लगेगा और आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट जो करंट है वो आपका रिवीजन हो जाएगा। अगर आपने पढ़ा है, नहीं भी पढ़ा है तो आपका इसमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा, ठीक है। नेक्स्ट है, अंतरिम बजट 2024 में किस मंत्रालय को सबसे अधिक बजट आमंत्रित किया गया? तो रक्षा मंत्रालय को, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, देश का पहला आईआईटी सैटेलाइट कैंपस कहाँ विकसित होगा? तो उज्जैन में होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, भारत सरकार ने किस हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा दिया? ठीक है, तो सूरत हवाई अड्डा। नेक्स्ट है, भारतीय वायुसेना द्वारा एक्सरसाइज वायु शक्ति 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? तो जैसलमेर में किया गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, भारत का पहला मानव डीएनए बैंक बनाया जाएगा, कहाँ बनाया जाएगा? वाराणसी में बनाया जाएगा। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने दीदी योजना के लक्ष्य को बढ़ाकर कितना कर दिया? ठीक है, तो 3 करोड़ कर दिया गया है। नेक्स्ट है, किस विश्वविद्यालय को नैक का ए प्लस प्लस ग्रेड मिला? ठीक है, तो कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय को मिला है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, सबसे बड़ा आदिवासी त्यौहार सम्मक्का सरलम्मा मेदाराम जतारा कहाँ आयोजित किया गया? ठीक है, तो तेलंगाना में आयोजित किया गया है। नेक्स्ट है, दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सड़क नेटवर्क, ठीक है, भारत के पास है। नेक्स्ट है, दुनिया की सबसे ऊंची जमी हुई झील मैराथन का आयोजन किया गया कहाँ पे? लद्दाख में। नेक्स्ट है, किस देश में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव आयोजित किया गया? तो श्रीलंका में। नेक्स्ट है, अभी तक कितनी हस्तियों को भारत रत्न मिल चुका है? ठीक है, अभी जो 2024 में 5 लोगों को दिया गया है भारत रत्न, उसको मिला के अभी 53 हो गया, अभी तक 53, ठीक है, लोगों को भारत रत्न दिया जा चुका है। नेक्स्ट है, समान नागरिक संहिता लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बना, ठीक है, तो ये हो गया आपका उत्तराखंड, ठीक है। नेक्स्ट है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस आईएसए का 119वां सदस्य देश बना, कौन बना? माल्टा बना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, बाफ्टा अवार्ड 2024 में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला? तो ओपेनहाइमर को मिला है। नेक्स्ट है, किनके जन्मदिन पर राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है? तो सरोजनी नायडू के, ठीक है, 13 February को सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट है, वर्ष 2023 की भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक में भारत को 180 देशों में कौन सा स्थान मिला? तो 93वां स्थान मिला है। नेक्स्ट है, सैन्य अभ्यास शांति प्रयास 4 का आयोजन किस देश में किया गया? तो नेपाल में किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है, नौसैनिक अभ्यास मिलन 2024 का आयोजन कहाँ हुआ? ठीक है, तो विशाखापट्टनम में आयोजित किया गया है। नेक्स्ट है, चंद्रमा पर पहुंचने वाला अब तक का पांचवा देश कौन बना? ठीक है, तो जापान बना है। नेक्स्ट है, दुनिया का पहला लकड़ी का उपग्रह लॉन्च करेगा, कौन करेगा? जापान ही लॉन्च करेगा। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री मोदी कहाँ तालावीरा थर्मल पावर प्रोजेक्ट की आधारशिला रखा? ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उड़ीसा में ये तालावीरा थर्मल पावर प्रोजेक्ट, ठीक है, कहाँ पे रखा गया? उड़ीसा में। नेक्स्ट है, भारत की पहली महिला रोबोट जो अंतरिक्ष में उड़ान भरेगी उसका नाम है, ठीक है, व्योम मित्र, बहुत इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है, भारत का सबसे बड़ा थिएटर फेस्टिवल भारत रंग महोत्सव कहाँ शुरू हुआ? ठीक है, तो गुजरात में। नेक्स्ट है, 2023 में दुनिया का सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर कौन बना? तो लंदन। नेक्स्ट है, भारतीय पर्यटकों के लिए वीजा आवश्यकताओं को ख़त्म किया, किसने किया है? तो ईरान ने कर दिया है। नेक्स्ट है, अवशिष्ट जल उपचार के लिए किस शहर को जल योद्धा के रूप में मान्यता मिला? जल योद्धा के रूप में किसको मान्यता मिला? तो नोएडा को, ठीक है। नेक्स्ट है, ICC under 19 men's cricket world cup किसने जीता? तो ऑस्ट्रेलिया ने। नेक्स्ट है, दो दिवसीय दोस मोचे महोत्सव, दोस मोचे महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो लद्दाख में सेलिब्रेट किया गया। नेक्स्ट है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा जनरल बिपिन रावत की प्रतिमा का अनावरण किया? तो देहरादून। नेक्स्ट है, छत्तीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेला कहाँ आयोजित किया गया? तो हैदराबाद में आयोजित किया गया।
नेक्स्ट है, किस राज्य में लौह अयस्क के विशाल भंडार पाए गए हैं? तो राजस्थान में पाए गए हैं। नेक्स्ट है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में कौन शीर्ष पर रहा? तो फ्रांस, और इंडिया की रैंक इसमें है 85। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा भारत के सबसे लंबी परिवहन सुरंग का उद्घाटन किया? तो जम्मू कश्मीर में किया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल हुआ? तो माल्टा शामिल हुआ है। नेक्स्ट है, त्रिपक्षीय अभ्यास दोस्ती 16 कहाँ शुरू हुआ? ठीक है, तो मालदीव में। नेक्स्ट है, किस देश की निजी कंपनी ने चांद पर पहले कॉमर्शियल अंतरिक्ष यान उतारा? ठीक है, तो अमेरिका के, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, स्वदेशी लेजर हथियार दुर्गा टू का परीक्षण कौन करेगा? ठीक है, तो डीआरडीओ करेगा। नेक्स्ट है, नीति आयोग के रिपोर्ट के अनुसार देश में गरीबी कम होकर कितने प्रतिशत आ गई है? तो फाइव परसेंट पे आ गई है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, देश के नए लोकपाल को नियुक्त किए गए। ठीक है, देश के नए लोकपाल नियुक्त किए गए हैं अजय मणिकराव खानविलकर। ठीक है, अजय मणिकराव खानविलकर बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किस राज्य ने कैंसर के स्तर को शीघ्र पता लगाने के लिए सवेरा कार्यक्रम शुरू किया? ठीक है, तो हरियाणा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, बिहार सरकार ने स्टार्टअप इकोसिस्टम को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो सिडबी के साथ समझौता किया है। नेक्स्ट है, किस विश्वविद्यालय को यूजीसी से श्रेणी वन का दर्जा मिला? ठीक है, तो बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय। ठीक है, नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने स्वयं योजना लॉन्च किया? ठीक है, तो पंजाब के द्वारा लॉन्च किया गया। तो आज हम लोगों ने February मंथ के 50 प्लस मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट को डिस्कस किया है। ठीक है, अगर आप कोई भी जनरल कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। ठीक है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching.